दोस्तों गर आप इस वीडियो पे आ गए हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देख लेना इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही असन तरीके से खराब जालर को ठीक करना सिखाऊँगा जरूरी नहीं कि आपने कोई कोर्स किया हो या फिर आपको एक काम आता हो ऐसा नहीं है ये वीडियो कोई भी देख सकता है और इसको देख के कोई भी सीख सकता है सबसे पहले तो आपको दीपावली की हार्दिक सुबकामना है आप लोगों को मैं एक बार तही दिल से धन्यबात कहना चाहूँगा क्योंकि आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से हमारे दूसरे चैनल पर सिल्वर प्ले बेटन आ गया है और यह जो हमारी जालर रेपैरिंग के जो वीडियो की सीरीज थी पिसले साल की और अभी की वो आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से काफी वाइरल हुई है और उनसे बहुत सारे लोगों ने जालर रेपैरिंग करना सीखा है उन सभी वीडियो पे एक कॉमन जो कमेंड होती है सभी को लेकर मैं एक वीडियो बना रहा हूँ फाइनल वीडियो रहेगी क्योंकि आज महालक्समी है तो आज फाइनल वीडियो मां पॉब्लिश कर रहा हूँ और इसमें सभी फॉल्ट के बारे में आपको बता दूँगा और इससे आपको बहुत कुछ सीखने के लिए भी मिलेगा तो यहां पर अब हम सुरुआत करते हैं कुछ जालर से यहां पर कुछ जालर हमारे पर पढ़ी है सभी को हम ठीक करेंगे और सबसे पहले तो मैं टेश्टर की बात करूंगा कि यहां पर जब मैंने पिछले बार वीडियो बनाई थी तो इस टेश्टर से टेस्ट करके बताया था और यह टेश्टर काफी महंगा है बोलके काफी लोग नहीं ले पा रहे थे और हो सकता है ओनलाइन में और भी महांगा हो तो यह जो टेस्टर है यह देखिए इस तरीके से ना फोल्ट को डिटेक्ट करता है बट काफी लोगों को आसानी से एविलेबल नहीं हो पाता है तो उनको मैंने बता है कि भाई इस टाइप का एक टेस्टर ले लो हर्माल से लेलू 10 रूप्ए मां आ जाता है तो कोई दिकत chili यह किन इस तरीके से तरीका है कहीं पर भी current लोगर लगने का खत्रा नहीं है और एक इस तरी से स्लीव ले लो नहीं है तो एक टेप ले लो बस आपने कुछ ही नहीं करना यह सुई को इस टेस्टर में इस तरीके से बाधना है और अच्छी तरीके से इसको बाध के टेपिंग कर लेना है और आपको टॉप म के बाद यही हमारा जालो को रिपयर करने माच सबसे ब्राइब होगा बस यहीं चीए रहता और कुछ भी नहीं तो यहा पर देक्हछे मैं स्लीव की मदद से इस बाध लेता हूं ले बाध लेटा हूं चीरे सब्सक्राइब हो Hinter hem से हमने sleep में इस सुई को इस तरीके से बांधा है और इस सुई को हम ने किसी भी तरीके से चिप लेना है तो पहले मिए यही काम कर लेता हूं उसके बाद आगे कि जो कारवाई होगी मैं बताऊंगा इस ladder से आपने कैसे से इसको तरीके लगा लेता हूँ, बस इतनी सी नोग हमने आगे छोड़नी है और इससे छोटी सी नोग होड़ नहीं कोई बहुत बाद मों सकती है और बहुत छोटी भी हो सकती है फॉल पे बात है और अगर सीखना चाहते तो आपको थोड़ा सा समय देना पड़ेगा एक वीडियो जो आपको बहुत ज़्यादा दे सकती है मैं पूरी गारंटी के साथ कह सकता हूँ इस वीडियो को देखे आप बहुत इससान तरीके से सीख इस तरीके से पूरा सेट अब करना है और यहां पर बार से मैं इसको यह पुरा बात लेताँ उसा से देखिए पूरा हो गया बस यही काम करना रहता है और यही इस के वी म। करके अचीतरी कें से इसा करना ह Nee कि आपको करण्ट किसी भी तरीके से ना लगे भस यह पूरा भी होगया है हमारा देखिए क्यूंद यह हमारा टैस्टर बन गया है टेस्ट कर लेका अगर आप पर भी हाथ ट लघ्या को तूल आपको नहीं लगेगा अब देखें यहाँ पर यह प्लग है इसमें हमारा बिल्कुल 220 वोल्ट आ रहा है तो यहाँ पर देखें मैं टेस्टर से आपको दिखाता हूँ अगर आप देखें तो टेस्टर इहां पर ग्लो कर रहा है सुई की नोक हमने इसमें लगा ली है और इसतरी के से देखिये एक टैसटर Glow करता है और संसमें नहीं ग्रता है सिर्फ टैस्टर लाइववालहारे में ग्लोग करता है येग域 इसको बोलते हैं अब हम एक जालर को इसमें अटेज करते हैं अब जालर की कुछ कंडिशन्स है मैं आपको बताता हूँ जालर क्या-क्या खराभ उसमें क्या-क्या खराभी जालर पर आती है एक जालर ऐसी होती कि पूरी बंद होती है एक होती है एक line जलती है एक Leban नहीं जलती, एक बल्ब छोड़के देखाऊगा, आपने जलता है, एक नहीं जलता है, तो दो कंडिशन ही है, तीसरी है, कि उसकी पूरी वायर तूटी हुई रहती है, हमाँ पता नहीं चलता कि कौन सी वायर कैसे टैज करनी है, और एक होती है, डब्बी पूरी ब्रेक हो जा सबसे लाश्ट में, सारे वायर को एक साथ टैज करना रहता है, तो यहां पर एक जालर है मेरे पास, जिस मैं स्टार्टिंग करते हैं इसी जालर से, एक जालर है मेरे पास, जिस मैं देखिए, अब यहां पर वायर का भी आपको काउंटिंग बदा है, कितने-कितनी वायर हो और इसमें वाली कॉनसी अब देखिए सिंपल सी बात है एक डाइगराम भी मना देता हूं आपको समझाने के लिए अगर आपको वीडियो थोड़ा सा बोरिंग लग रहा हो तो आप वीडियो छोड सकते हैं जिसको शीखना है मैं लंबी वीडियो बना रहा हूं मैं मेरा भी बट मैं चाहता हूं कि मेरा time wasted भले कोई बात नहीं हो जाę लेकिन इस वीडियो से अगर लाखों लोग सीखें तो वह मेरे लिए सबसे बड़ा achievement होगा वह मेरे लिए सबसे बड़ी खुशी की बात होगी ठीक है एक बात सीख लो हमको हर साल यही मैथड अपनाना है अब जालर की जो होता है ना किस तरीके से होता है आपको वायर की पहले संख्या बता तो यह जालर के connection कैसे होते हैं आपको अब यह एक वायर है और यहां पर देखिए बल्ब कुछ इस तरीके से सीरीज में लगे वे रहते हैं यह देखे कुछ इस तरीके से सीरीज में होते हैं जैसे आप दस लोगों की बात कर लो तो दस लोग एक दूसरा हाथ पकड़ के खड़े होंगे तो उसको बोलते सीरीज तो सभी बल्ब सीरीज में होते हैं तो एक अगर बल्ब खराब हो जाए तो फूरी सीरीज जो है बंद हो जाती है इसमें से अगर एक बल्ब खराब हो जाए तो सीरीज उसकी बंद हो जाती है तो इस तरीके से होता है एक वैर है इसमें एक बल्ब लगा है उसके थोड़ा दूरी में दूसरा, तीसरा, चोथा, पॉंच वाइसी, 10, 15, 20, 20, 30, 40, 50 ऐसे बल्ब लगे वे रहते हैं अब एक इसमें थी हमारी तीन वैर, तो एक वैर ही होगी इसमें क्या होता है ना, एक सर्किट वाला, दो सर्किट वाले होते हैं एक में क्या होता है, जिसमें एक वैर जल रहा है, एक वैर नहीं जल रहा है, वो दो सर्किट वाले होते हैं तो इसमें क्या होता है, एक वैर यह होगी, और दूसरी वैर यह होगी इसमें भी हमारी ऐसे बल्ब होती है देखे, स्वारी, मैं आपको कुछ खास image नहीं दिख रही होगी बनते हुए बट कोशिक कर रहा हूँ अपको अच्छी तरी के सिका सकूँ यह bulb है समझ लीजे ठीक है उतना खास नहीं बना है बट यह bulb है जो नीचे को लटक रहे हैं यह bulb है तो एक wire यह हैं एक wire में बलब लगे हुए हैं दूसरे वाल में बलब लगे हुए हैं इसको बोलते हैं double circuit वाली एक circuit आपका यह है दूसरा यह है अब बाकी दो और wire साथ में होती हैं एक यह हुई और एक यह हुई यह होती common wire यह होती common wire common wire वो होती है जो आपको जालर में लास्ट तक जिसमें कोई भी बलबल लगे वे नहीं मिलेंगे, यह किसी जालर में एक होती है, किसी में दो होती है, ज्यादे तर दो common wire होती है, अगर एक common wire आपकी अंदर से गल जाये, खराब हो जाये, तो दूसरी common wire का support हमेशा मिलता है, इसलिए दो common wire लगाई जाती है, बा लास्ट में सब wire एक साथ attach हो जाती है, यहाँ पर देखिए, अगर दो circuit वाली है, तो यह दोनों आपस में attach होंगी, और यह attach होंगी, यहाँ पर आपका neutral या फिर live इसमें जूर जूर जाएगा, और यहाँ पर यहाँ आपका live जूर जूर जाएगा, अगर डायोड है, अग आपका ऐसा अपने situation देखा होगा ना, तो double circuit वाली जो होती है, उसमें एक bulb जलता है, और एक छोड़ के नहीं जलता है, एक छोड़ के जलता है, तो यह जो scene है, उसमें क्या होता है, यह जो series में बल्ब लगे होए लते हैं, अगर अंदर कहीं से तार गल जाए, या यह बल् series बंद हो जाएगी, तो series बंद हो जाएगी, हमां find करना रहता है कि कौन सा वल्ब खराब है, यह tester वो ही काम करता है, या फिर यह tester वो ही काम करता है, अगर आपकी दोनु बंद है, तो दोनु जो series में कोई ने कोई खराबी वहाँ पर आ चुकी होगी, कभी-कभी आपके dim ज जल जाए, अंदर ही अंदर, short हो जाती है, तो इस वज़े से भी आपकी जालर नहीं जलती है, अब इसमें करना क्या रहता है, देखिए, मैंने आपको बता दिया, अगर तीन वायर है, तो एक कॉमन और दो इसमें सर्कृट हो सकता है, या फिर एक सर्कृट और दो कॉमन हो होलते हैं, यह डायोड होता है, यह AC को DC में बदलता है, हमारे घर पे जो लाइट आती है, वो होती AC, AC क्या होता है, alternating ground होता है, DC बनाता है उसको, और DC में जो आपकी LED चलती है, अगर DC में चलाए जा तो बिल्कुल फॉफेक्ट तरीके से वाक करती है, लेकिन इसको हम डाय iamaki क्योंसी है और हमारी bulb की क्योंसी है देखेंगे, इसको थोला सा मखोलना चाहिए इसको हम खोलना चाहिए, तो यहाँपर देखिए, पता चलिए हमारे, देखिए, simple सी बात है, यहाँपर वायर अलग करने के बात यह single circuit वाली है, इसमें एक वायर ऐसी है, जिसमें हमारी कुछ कुछ दूरी पर बल्ब लगे वे और यह जो दो वायर है वो हमारी common की है यह common की है इन जो common की वायर होती है उसमें last तक कोई भी बल्ब नहीं होता है simple wire आपको last तक ऐसे जाती भी मिलेंगे और last में इसके साथ अटेच हो जाती है तो यह दो common wire आपस में इस तुरीके से हम जोड़ेंगे और इसको भी और इस तरीके से खोड़ लेते हैं और इसको हम अटेच करते हैं इसमें देखिए अगर जालर विल्कुर्ट सही होगी तो च करेंगे अब find कैसे करना है वही टेस्ट की हेल्फ हमें लेनी है अब कैसे हम चेक करेंगे सबसे पहले आपने करना क्या है देखिए यह common की वायर आपने अलग कर लेनी है और वो आली आप लगे हुए है ठिक बलब लगे हुए उसको पकड़ना है और आपने इस तरीके से एक लग रहा है उस side को आपने उस wire को डाल देना है जिस wire पर आपके bulb लगे हुए है ठीक है अब यहाँ पर क्या होगा इस वाले wire पर हमारी live जो है बहने लगेगी यहने कि live जाने की current जो है बहने लगेगा अब यहाँ पर हम इस तरीके से उसको हम इस तरीके से चुभोएंगे इस तरीके से हम चुभोएंगे बिल्कुल सेफ है खत्रा नहीं है अब यहाँ पर देखिए सॉरी यहाँ पर देखिए टेस्टर जल रहा है यानि कि इस बार महारी लाइव बह रही है अब हम इसको आगे तक हम देखेंगे यहां पर जिस जगह पे टेस्टर जलना बंद हो जाएगा वहां पर हमारी बिल्कुल फॉल्ट का है ना वहां पे फॉल्ट रहेगा तो देखी यहां से हमारा कॉममन वायर को हमने अलग कर लिया है और कि कॉमन वायर लास्ट तक बिल्कुल सेम भी रहती है। पर फॉल्ट कम मिलता है हमें जो फॉल्ट मिलता है उसी में मिलता है अब हमाँ बल्ब के साइड को मैं इस तरीके से चुभू के चेक करना है देखिए इस तरीके से हमें चुभू दिया है चेक करना है देखिए यहाँ पर देखिए बल्ब नहीं जल रहा है हमारे टेस्टर न चेक नहीं करा था ओ यह देखिए टेस्टर यहीं स्टार्टिंग पर ही नहीं जल रहा है सबसे फ़ले हम इधर को देखते हैं फिर से यहां पर देखिए इस तरीके से आगर आप चुब होईंगे तो अंदर वायर में यह जैसे ही यह लगेगा देखिए सईसे इसको चुब होना है सेंटर में मिलकुल बीचों बीच यह देखिए टेस्टर जलते वे साध आपको यहां पर दिख रहा होगा इसके बाद मां सेंट कर लेता हूं और यहां पर अगर आपके बल्ब स्टार्टिंग में है तो आप यहां पर कट कर लो इसको स्टार्टिंग में इस तरीके से कट कर लो अगर आपका यह बल्ब बीच में है तो बीच में अगर सपोज यहाला इस तरीके से हो रहा है तो इसको कट करके दोनु वा लगा कर आपके सामने जालर बिल्कुल चल रही है और कॉमन अगर आप एक भी लगा हुए तो भी चल जाएगा दूसरी भी लगा होगे तो भी चल जाएगा ठीक है कॉमन और कॉमन आप अगर आप दोनु लगाना चाहे तो दोनु भी आप लगा सकते हैं मैं इसको हाथ अगर बगर पहन लेना तो देखिए यहाँ पर यह चल रहा है अब वो जो बल्ब हमने हटाया था देखते हैं उसमाँ खराबी क्या थी इसके अंदर देखते हैं खराबी क्या थी अब देखते हैं LED हम चेक करकर देख लेते हैं LED का चेक करके देख लेते हैं LED की से ाइब हो गया हाँ तो देखते रहो हूँ यह देखिए LED हमारी हराब है सही होती तो जल जाती है LED चलिए अब एक जालर तो हमारी ठीक हो गई है तो हाँ इसको अगर हम कैसे करेंगे आप दो common की वो अगर दो वायर simple आपकी जालर के last तक चल रही है तो common की रहेंगे ठीक है वो common की होंगी जिसमें आपकी बल्ब नहीं ह होता वह common की होती है आप इसको दोनुको या तो आपस में साथ में इस तरीके से जोड़ लो या तो आप इसको एक को भी जोड़ सकते हो तो यह देखो इसको हम ने लगा लिया इधर पे और यह इधर पर कनेक कर लिया है अब होगा क्या जैसे हमने इसमें बुला था ना कि कि आर बल्ब खराम ए तो अब यहां पर आप लास्ट तक देखेंगे तो लास्ट तक आपका यह टेष्टर ग्लो करने लगेगा कई भी बी देख लो कहीं पर भी देख लो आप इसको चुबो के टेस्टर वहां पे जलने लगेगा देखिए अच्छी तरीके से चुब होते हैं, सेंटर में बिल्कुल, क्योंकि वायरिस में बीचों बीच होती है, तो यह देखो, यह देखो, आपको टेस्टर जलते वे सायद दिख रहा होगा, दिखा, तो लाइक कर देना, कमेंड कर लेना, जिस दिखा, ठीक है, तो इस तरीके से ला लीखते भी हैं, तो बिल्कुल सेफ टेस्टर है, इसको बना लो 10 रुपे में, तो काफी लोग effort नि कर पाते वाला टेस्टर, तो कोई बात नहीं भाई, आप इसको भी ले सकते हो, आपकी मर्जी है, और लास्ट में जो जालर होती है, वो सारे बल्ब एक साथ, सारी वायर एक साथ connect होती है, अगर लास्ट का बल्ब तूट जाए, तो आपने क्या करना है, लास्ट का बल्ब तूट गया हो, तो यहाँ पर आपने इसको cut कर ले रहा, एक चीज और दिखाता हूँ, यह आपको एक knowledge के लिए दिखा रहा हूँ, ठीक है, ऐसा, देखिए, अब क्या कर ठीक है, सारी वायर को एक साथ आप connect कर लीजेगा, मैं खुद connect करके आपको दिखाँगा, तब आपको believe होगा, हाँ, यह चलती है, वरना आप लोग तो डरेंगे भाई, आप देखिए, सारी वायर एक साथ मैंने connect करी हैं, और आपको जला के दिखाता हूँ, इसमें दो common है एक common को भी लगाँगा, तो भी हमारा काम बन जागा, देखिए, आपके सामने जालर चल रही है, यह चमकती भी से लिखे रही है, क्योंकि यह इसमें डायोड नहीं लगे हूँ है, सिर्फ कैमरा में आपको दिख रहा है, एक्चुल में चमक नहीं दिखे हैं, इस डबी के सारी वायर हम जोड लेते हैं, क्या हम एंडिंग पॉइंट से भी इसको चला सकते हैं, जी हाँ, चला सकते हैं, देखिए, एंडिंग पॉइंट में आपने वो वायर को अलग कर लेना है, जिसमें बल्ब लगी है, यह देखिए, इस वायर हमारी बल्ब लगी है, इस वायर क कनेक्ट करना है तो आपकी जालर चल पड़ेगी आप श्राडिंग से चलाओ एंडिंग से चलाओ बात एक ही है है ना मज़ेदार बात है लाइक कर लो अब चलिए अगले जालर की तरफ हम चलते हैं और हाँ सोरी मैं आपको बताना भूलिए आपने कैसे करना है इस सब्सक्राइस लिखा हम मिलेहे और की प्लस और यह μायली- धेक अफान प्लस पहा लगाओ कॉमन को जिसमें कोई भी बल्व नहीं लगए उसको अप्रेसम को अलगनेक्ट करो इस तरीके से दे ठीक है और इसको करले याप जिसमें आपके बलब लगे हैं उसको आप माइनुस परmot इसको है हाज यह देखो यह तो सिंगल सरकीट है अगर डबल सरकीट होता तो जिसमें में बल्ब लग विए दो वायर है इसमा टैज हो तो यहां पर चलने लगेगी देखिए, अगर नहीं चल रही है तो आपकी डायोट खराब है एक सेगन मैं सबसे लास्ट की सॉरी हमारी इसकी मूच की गया रहे ना कनेक्टर नहीं थी, इसलिए तो नहीं जल रही है इसको आपस में एक साथ हम connect कर लेते हैं अगर नहीं जल रही है तो आपका यह सही है तो यह नहीं जल रही एक दिखिए एक सेगंड पर इसकी rectifier खराब है तो यहां पर हम इसको अलग लेते हैं इसका rectifier तो एसे चल जाएंगा यह यह चल जाए रहा है यह पर रखा होका कि भीप-वीप ऐसको हटा देते हैं तो उसका रेक्टिपयाइघ्टि ने ह APP टा दिया चला सकते हैं देखिए इस तरी це चलिए अगले जहालर की तरफ चलते हैं और आप आपको ऐसा चैनल कभी नहीं मिलेगा जो विल्कुल friendly आपको सिखा सके एक एक चीज बिल्कुल बहतर तरीके से बता सके हो सकता है बहुत सारे चैनल हो लेकिन मुझे नहीं लगता कि यार ऐसे कोई सिखा सकता है ठीक है इतनी लंबी वीडियो बनाके बहतर तरीके से बहुत कम की लोग सिखाते हैं हम यही नहीं क्षिज्म इलेक्रोनिक में आपको सिखाते हैं आगर आप नए हैं हमाइसे जूड़ सकते हैं अगर आपने व्लॉक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देख लेना मैं उत्राखन में रहता हूं और बिल्कुल पहाड का बिल्कुल द्रिश वहां पर आपको दिखाते रहता हूं अगर चाहे तो उस चैनल को भी आप फोलो कर सकते हैं अब एक इस जालर को पकड़ते हैं इसमें क्या फॉल्ट है हम देखते हैं और मेरा टेंट ह जल रहा है एक नहीं जल रहा है एक जल रहा है एक छोड के मतलब एक एक छोड के वाला समय सीन है ठीक है बहुत ही सिंपल है अब इसको हम बनाते बहुत ही असान तरीके से चुटकियों में बनाएंगे भाई अब यह क्यों होता है इस डब्बी को आपने खोल लेना किसी भी देखिए सब कुछ ठीक है वायर कोई चूटव देखिए सब ठीक है न तो सब कुछ टीक है टो आपने को बीए को तोड़ लेते हैं वेलको तोड़ा है सब देखिए आप इसमें चार कपवायर है systems तो चार वायर हैं तो दो हमारी falls वाली है क्योंकि एक नहीं जल रही है जल रही है तो डबल सरक्रिट पता चल गए यह दो बायर हमारी कामन की होगी जिसमें कोई भीा कोई भी बल्ब नहीं लगा है रगर लाश्ट तक यह दो common की अगर एक भी आप चाहें तो common की बना सकते हैं वो इसलिए होती भी दो supporting वायर होती है इसलिए अगर कभी एक common में फोल्टाज हो तो इसलिए दो common है पर हमेशा बनाई जाती है यह देखिए आपकी दो common है एक साथ connect कर लो आप इस तरीके से और इसको रख लो अलग इसका तो कोई काम ही नहीं है इसमें इस जालर में काम है इनका इसमें से जो नहीं जल रही है उसको हमने पकड़ना है पहले हम देख लेते कौन सी वाली लाइन जो इस वाली लाइन नहीं जल रही थी एक फर्स्ट वाली तो जल रही थी और सेकंड से अहां पर नहीं जल रही थी एक सेकंड इसको मैं छील लेता हूं और देखता हूं कौन ची नहीं जल रही है तब हमां कंफर्म हो जाएगा देखिए अब देखते हैं कौन से नहीं जल रही है यह नहीं जल रही है यह जल रही है यह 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 य लॉक कर देते हैं इसको हाँ अब इसको अब हमने करना है इसमें काम सभी बायर को हटा लो बस इस वायर इसको फाइंड करना है हमने इस वाले को तो इसको हमने देखना है तो यहां पर अब हम देखेंगे तो यहाँ पर इसका मतलब है कि यह नहीं यह एक एक छोड़ के आप देखो यह है इसके बाद यह वाला उस वाले का है यह एक एक छोड़ के देखना आपने अब इसमें आपने टेस्टर को गुजाना है और देखना है कि वहाँ पर तेच्टर जल रहा है या फिर नहीं वह तक live नहीं पहुँझेगा तो आपका जोए, ने कहीं कहीं उस lonute का State trade, यह देखिसमाइब क्रूछ यह यह देखिए, यह जल रहा है पर फॉर्सक्लास तरीके सह जल रहा है यहाँ पर है इसका मतलब यहां तक लाइन हमारी आ रही है अब हम देखते हैं कहां पर एक काम करते लाश्ट लाश्ट तक हम बीज़ भीज में खोर के देख लेते हैं ऐसा नहीं कि अपने सीरेल वाइच चलना नहीं इसको आप आगे तक देख लो कोई दिक्वत नहीं ए अब हमारा यही है केच पता चलेगा उसमें हमारी लाइट आएगी या अभी पता चल जाएगा क्योंकि इसमें एक छोड़के है तो इसमें तो नहीं आ रहा है कहीं वो तो नहीं है इसमें देख लेते हैं दोनों में देख लेते हैं लाइट नहीं आई तो उससे पहले हम काम करने लग जाएंगे इसमें light आ रही क्योंकि ये वाला हमारा ये है यह मतलब यहां तक हमारी light पहुंच रही है दिख रहा होगा आपको ना इसमें light पहुंच रही है इसके बाद हम एक छोड़ देते हैं एक को पकड़ते हैं एक को पकड़ते हैं और एक छोड़ते हैं एक को पकड़ते हैं अब य यहां तो लाइट नहीं जिल रही है, कई फोल्ट इस से पहले तो नहीं है, इसमे नहीं जिल रहा है, एक पाइज इसम देख लेते हैं, क 없이 हरबड़ी में पता चला इधर इधर हो गया है, देया हैँ, एक छोड़ में पिदो हो थे हैं वे हमोणे नहीं पोणिरा पागे यहां लाइन पोच रही कि प्ता चलिएगा से सउरी सी इसको चुबो ना है कि इसक 위에 तो इतनी बारीकों से अमने बनाय वाए मतने पहुँच लिए हैं कहए इसके पहले फॉल्ट नहीं आ गया इदर पे इदर पे को अमने अभी सीश्क करा था इदर पे जो आछश्क नहीं के बाद में सब्सक्राइब बीचों बीच आप चुब हो यह तभी तो पता चलेगा कि हो अभर नहीं जैनल रहा है इदर पर जल रही इधर पर नहीं जैने स काम सब्सक्राइब आभ इसको और निकाल लेते हैं और यहां पर इस तरीके से से चील लू साइब हुड वाइए वापस में इस तरीके से जोड़ लो यानि कि जो सीरीज बीच में बल्ब खराब एल वायर कटी है वो तूटी सीरीज उसको आपने जोड़ना है सीरीज जब हमारी पूरी होगी अब तो भी यह चलनी चीए है है ना मज़ा यह दिखिए हैं अब इसको हम अभीर से किनेक्ट कर लेते हैं तो अब देखिए कैसी कनेक्शन करना है दो कॉमन की हम आपस में इस तरी कि चोड़ांगे जिसमें कोई भी बलब आसतक नहीं लगा वा है और दो वायर यह वाली हम जोड़ लेंगे जिसमें हमार जो है बल्ब लगे हुए हैं इसको बराबर करने के लिए बल्ब शुरुवात का कार्ड देता हूं कोई दिकत नहीं है और बल्ब एक दो तीन चार कम होजा कोई दिकत नहीं होती ठीक है 10-15-20 बल्ब कमनी होने चीए एक दो च्छे सज्जाता काम दो यह वायर हमने जोड़ी जिसमें बल्ब लगे हुए थे एक इस वायर में यह बल्ब लगे हुए तो इसको हमने इस तरीके से जोड़ लिया है यह देखिए अब यहां पर जो रेक्टिफायर था कहां गया भी रे अब ता मैं ढूरता हूं पहले रेक्टिफायर इसका कहां है मिल्या रेक्टिफायर कि यह देखिए अब यहां पर यहां पर देखिए इसमें जो प्लस मैनेस है उसी महां अपने ध्यान देना है कि यह देखो जिसमें प्लस लिखा हुआ है इसके एक तरफ को प्लस लिखा हुआ रहेगा जिसमें प्लस लिखा हुआ है उसमें आपने कॉमन को जोड़े लेना है जिसमें प्लस लिखा हुआ है उसमें आपने कॉमन को सोडिंग कर लेना है आपको माइनस मिल जाता है उसमा आपने वाले वायर जोड़ देने हैं उसमें और जिसमें बल्ब हमारे लगे वह जूँआ है और आपको टैस्टिंग करवा के दिखा देता हूँ इस रक्टिफघ को लगाने के बाद हैना ब्लिंकिंग की समस्या देखने के लिए नहीं मिलती है camera में शिरफ वैसे आप देखोगे तो वैसे blinking नहीं नहीं होती शिर्प camera ही जो है ना इसको link कर दिखाता है आप देखो अब आपको blinking करता भी नहीं दिखरी होगी वो सिर्व camera की वज़े से हो रहा था अभी जो इस के भी बिना अब अब यह DC दे रहा है इसको इसको जो नहीं DC दे रहा है है मैं आपको दिखाता हूं पूरा मेथड इसका बताता हूं स्वरी आपको रिपार करना सीख लिया होगा आपने कमेंट कर ले ना सॉरी यह ना आपका मल्टी मीटर आपको ऐसे नॉलेज मा बता रहा हूं अगर आप देखेंगे तो यहां पर रिक्टिफार लगा हूए यह DC अभी ना तो DC इस साइड को अगर आप देखोगे तो यहां पर यह DC वोल्टेज बताएगा यह 204 वोल्ट DC बता रहा है अगर इससे पहले देखोगे तो इसको आपने AC में स्विच करना पड़ेगा यह देखें यह AC में यहां पर बताएगा यह DC में नहीं स्टार्टिंग यहां से लाइट घुसी सोरी यहां से लाइट घुसी इसमें AC यह बनाएगा DC इसको DC देगा जो फ्लिकरिंग की समझे आती है वो सिफ AC में होती है और एक कैमरा ही दिखाता है वैसे नहीं दिखाता और थोड़ी सी ब्राइटनेस भी बढ़ जाती है इनके अगर आप एक्टिफार के साथ चलाएं तो वरना विना डिब्बी के भी आप चला सकते कैसे चलाते मैंने बत है तो आप सेयर कर सकते हैं भले लाइक ना करें कमेंट ना करें और आप में चैनल को सब्सक्राइब ना करें लेकिन इसको शेयर कर लेना किसी की साथ आठ सो हजार रुपए की जो जालर होगी वह असानी से रिपैर कर सकता है वंदा इस वीडियो के देखके हम यह हमेसा ही चाहते है कि और कुछ नया सिंगा मझने और मटी कोलर में अगर मल्टी कलर वाली है तो उसमें भी मै słuडी चाल रहे है वो को वायर को चलना कर칠ा वह उसको इसाथ कर लो शनिन यह चीह जैसलेrukt कर रहे है जहां तक टेश्चर basketball चलगा पाप छह उनिखमेश दो polite गar के उसको श करिए इसी को आपने चुब होना है इस वायर के बीचों बीच में इससे आपका ना बहुत असन तरीके से काम हो जाएगा और सुरी वीडियो लंबी बनगी लेकिन आप लोग ने जरूर सीखा होगा चलिए मिलते अगली वीडियो में तब तक आप धीपावली मनाईए और इस तरीके से आगे बढ़ाने में मदद कीजिए थैंक्यू सुमच और व्लॉगिंग चैनल को सब्सक्राइब कर ही देना है थैंक्यू सुमच